आरा सीट की अगर यहाँ पर बात करें तो इस बार हॉट सीट वो है केंद्रीय मंत्री आर के सिंह तीसरी बार अपनी किस्मत आजमा रहे हैं और सीपीआई एमएल के सुदामा प्रसाद जो हैं उनके साथ उनका मुकाबला है। राजेंद्र जी, भोजपुरी इलाका ये कहा जाता है, क्या यहाँ पर लग रहा है आपको जो जातीय समीकरण है वो किसका साथ इस बार देते हुए नजर आ रहे हैं?
देखिए, आरा सीट पर, आरा और काराकाट दोनों की बात मैं कर रहा हूं, दोनों पर फायदा ये हुआ है माले को कि उसे लंबा समय मिला है प्रचार के लिए और उसके चलते वो घर घर तक पहुंचने में कामयाब हुए हैं, क्योंकि लास्ट फेज में ये चुनाव हो रहा है। दूसरी बात ये कि माले जो अति पिछड़े दलित, ये जो वर्ग है, इसमें उसकी पैठ है और अच्छी पैठ है। इसके चलते आर के सिंह को थोड़ा दिक्कत आ रही है। जब चुनाव शुरू हुआ था उस समय ऐसा नहीं लग रहा था, लग रहा था आर के सिंह की सीट बिल्कुल क्लियर रहेगी। जैसे जैसे चुनाव आगे बढ़ा है और जिस तरह से नैरेटिव्स खड़े हुए हैं, उसमें भारतीय जनता पार्टी का दरअसल कोई नैरेटिव खड़ा ही नहीं हो पाया। और दूसरी तरफ मोदी जी का वो प्रभाव नहीं रहा, तेजस्वी का प्रभाव है और इंडिया गठबंधन के नैरेटिव्स हैं, लोकल इश्यूज हैं, माले वहां कैंडिडेट है। माले कैंडिडेट जब है वहां पर, उसका बहुत सीधा सा मामला है कि बिल्कुल नीचे तक उसकी पहुंच है। और दूसरी बात जो एक नैरेटिव चलाने की कोशिश की जा रही है कि जंगल राज वाला, कि जंगल राज और जो उस समय वही इलाका है आरा और जहानाबाद, ये पूरा इलाका जो है इसी में नरसंहार वगैरह उस समय हुए थे, तो एक नैरेटिव ये देने की कोशिश की गई। बट माले जो है, माले को लेकर के ये कि ये लोग आएंगे तो ऐसा होगा, लेकिन जो सुदामा प्रसाद है वो उन नेताओं में से रहे हैं जिन नेताओं ने जो इंडियन पीपुल्स फ्रंट था, जो उस समय काम करता था माले की जगह पर, अंडरग्राउंड जो काम करते थे ये लोग, उसको पॉलिटिक्स में और डेमोक्रेटिक उसमें लाने वाले में प्रमुख भूमिका सुदामा प्रसाद की रही है। और इसके चलते सुदामा प्रसाद पर इस तरह की कोई चीज चिपक नहीं रही है। तो एक बड़ा फैक्टर ये है
बिल्कुल, और एक मोमेंटम जो आप कह रहे हैं कि वो बनाए रखने में भी वो कामयाब होते हुए नजर आ रहे हैं।
जी।
लेकिन बहुत दिलचस्प बात आप यहाँ पर कर रहे हैं, चार तारीख को किस तरफ आरा की सीट जाएगी ये देखना होगा। बक्सर की अगर बात करें अमिताभ जी, यहाँ पर तो अश्विनी चौबे का टिकट काटा गया था बीजेपी ने, मिथिलेश तिवारी जो है उन्हें मैदान में उतारा है। आरजेडी के पूर्व मंत्री सुधाकर सिंह के बीच में जोरदार लड़ाई यहाँ पर देखने को मिल रही है, लेकिन पूर्व आईपीएस आनंद मिश्रा जो है वो यहाँ पर निर्दलीय मैदान में उतरे हैं और त्रिकोणीय बना दिया क्योंकि ब्राह्मण समाज से वो आते हैं, दूसरा की स्थानीय जनता में उनका प्रभाव है, तो यहाँ पर क्या लग रहा है आपको?
देखिए, यहाँ भी ट्रायंगुलर कॉन्टेस्ट है। दोनों ब्राह्मण समाज से कैंडिडेट जब भाजपा और इंडिपेंडेंट हो गए तो हो सकता है भाजपा को यहाँ पर थोड़ा डैमेज देखना पड़े, झेलना पड़े। लेकिन अल्टीमेटली हम जब देखते हैं कि इंडिपेंडेंट्स का प्रदर्शन लोकसभा चुनाव वर्सेस विधानसभा चुनाव, इन दोनों में काफ़ी डिफरेंस होता है। लोकसभा चुनाव में उतना प्रभाव इंडिपेंडेंट्स का नहीं होता जितना एक विधानसभा चुनाव में होता है। यहाँ पर जो चार सीटों पे हो रहा है चुनाव, बक्सर, काराकाट, आरा, सासाराम, ये रोहतास क्षेत्र में आते हैं जहां 2020 में विधानसभा में आरजेडी ने अच्छी खासी पैठ बना ली थी अपनी। लेकिन ये बनारस और पूर्वांचल से भी सटा हुआ इलाका है।
हम्म।
तो जब लोकसभा का चुनाव होता है तो जब मोदी जी यहाँ से लड़े थे चौदह उन्नीस में, तभी बीजेपी को यहाँ पर एडवांटेज मिला था क्योंकि आसपास का ही इलाका है, तीन घंटे में आप सासाराम पहुँच सकते हैं वहाँ से।
बिल्कुल।
तो उस असर को भी देखना पड़ेगा कि वो फैक्टर भी कितना काम करता है इस बार।